अस्सलामुअलैकुम, आज हम बनाएंगे बहुत ही creamy caramel bread pudding. तो आइए बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके कुछ इंग्रेडिएंट्स हैं जिस पर हम एक नज़र डाल लेते हैं। सबसे पहले मैं ले लूँगी यहाँ आधा लीटर दूध, तीन अंडे, एक कप शक्कर ले लूँगी मैं, जिसको मैं यहाँ पर दूध में ऐड करूँगी। और ये जो एक कप शक्कर लिया है मैंने, इसका मैं कैरेमल बनाऊँगी, इसीलिए मैंने यहाँ पर दो अलग-अलग कप यूज़ किए हैं शक्कर के लिए। अब मैं ले लूँगी यहाँ पर तीन से चार ब्रेड स्लाइसेस, एक पिंच नमक ले लेंगे, एक चम्मच यहाँ ले लेंगे वनीला एसेंस। सबसे पहले हम यहाँ पर दूध में एक कप शक्कर डाल के दूध को बॉईल कर लेंगे। अब दूध के बॉयल होने तक हम यहाँ पर कैरेमल बना लेंगे। एक बर्तन में मैंने एक कप शक्कर ऐड कर दिया है। गैस की फ्लेम को लो रखेंगे और इसे इस तरह से चलाते रहेंगे। अब मैंने यहाँ पर एक मोल्ड ले लिया है, इसमें मैं ऑयल लगाकर इसे अच्छे से ग्रीस कर दूंगी ब्रश की मदद से। आप चाहे तो किसी भी शेप का ले सकते हैं, मैंने हार्ट शेप का यूज़ किया है यहाँ पर। अब हमारी जो शक्कर है वो अच्छे से मेल्ट हो चुकी है, हमारा कैरेमल बनके रेडी हो गया है। अब एक मोल्ड जो हमने लिया था जिसमें ऑयल ग्रीस किया था, उसी के अंदर ये सारा जो हम कैरेमल है ऐड कर देंगे इस तरह से और इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे। अब जो हमने दूध को बॉयल होने के लिए रखा था, इसमें अच्छा बॉयल आ चुका है। इसे इसी तरह से चलाते रहेंगे लो फ्लेम पर और इसकी जो क्वांटिटी है वो कम हो जाए जब तक इसे पका लेंगे अच्छे से। अब जो हमने अंडे लिए थे तीन, उसमें एक पिंच नमक डाल देंगे और इसे अच्छे से फेंट लेंगे। अब इसे साइड में रख देंगे। अब मैंने यहाँ पर एक बड़ा बोल ले लिया है, इसमें जो थ्री टू फोर स्लाइसेस मैंने लिए थे ब्रेड के, उसे इस तरह से क्यूब्स में कट कर लेंगे। पूरे स्लाइसेस मैंने इस तरह से कट कर लिया है क्यूब्स में। दूध भी यहाँ पर अच्छे से पक रहा है। ये पक जाए तो गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे। इसकी क्वांटिटी अच्छी खासी कम हो चुकी है। गैस की फ्लेम ऑफ़ करने के बाद हम इसे नीचे उतार लेंगे। अब जो कट किए हुए ब्रेड्स है उसके अंदर ये सारा दूध ऐड कर देंगे। अब दूध ऐड करने के बाद जो है हम इसे 10 मिनट तक ऐसे ही छोड़ देंगे और जब ये अच्छे से ठंडा हो जाए तो एक मिक्सर ग्राइंडर लेंगे, उसमें इसे ऐड कर देंगे और फिर इसका एक पेस्ट बना लेंगे। अब मैंने यहाँ पर एक बड़ा बोल ले लिया है, इसके अंदर मैंने जो अंडा फेंट कर रखा था वह ऐड कर दूंगी और उसी के साथ मैं यहाँ पर दूध और ब्रेड का जो पेस्ट है वो भी ऐड कर दूंगी। एक चम्मच वनीला एसेंस ऐड कर देंगे। अभी इसे अच्छे से फेंट लेंगे, जैसे हमने अंडे को फेंटा था उसी तरह से इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे एक बार।
ये अच्छे से मिक्स हो चुका है। अब मैंने जो मोल्ड में कैरेमल जमा कर रखा था, उसी में मैं इसे छान कर इस तरह से ऐड कर दूँगी। इसे छान लेंगे छन्नी की मदद से। देखिए, इसी तरह से इसे छानना है हमें। चम्मच से इसे इस तरह कर लेंगे ताकि जो जितना भी इसमें पेस्ट है वो सारा निकल जाए। देखिए, इस तरह से ये हमने इसमें ऐड कर दिया है सारा पेस्ट। अब जो है एक फॉयल की मदद से इसे अच्छे से पैक कर लेंगे ताकि जब हम स्टीम दें तो स्टीम किया हुआ पानी इसमें बिल्कुल ना जाए। इस तरह से इसे पैक कर लेंगे अच्छे से। अब यहाँ पर मैंने स्टीम देने के लिए एक बर्तन ले लिया है, उसके अंदर ये स्टैंड रख देंगे और जो मॉल्ट है हमारा उसको भी इसमें रख देंगे पानी ऐड करके। और पानी इसमें इतना ऐड करना है कि जो हमारा मॉल्ट है वो आधा डूब जाए इसमें, उतना पानी ऐड करेंगे। अब गैस की फ्लेम को मीडियम रखेंगे और मीडियम फ्लेम पर हम इसे 25 से 30 मिनट तक ऐसे ही ढककर पकने के लिए छोड़ देंगे। 25 से 30 मिनट होने के बाद हम इसका ढक्कन निकाल लेंगे और जो मॉल्ट है हमारा उसे बाहर निकाल कर उसे ठंडा होने के लिए दो घंटा फ्रिज में रख देंगे। दो घंटा मैंने इसे फ्रिज में रख दिया था, ये अच्छा ठंडा हो चुका है। अब हम छुरी की मदद से इस तरह से हर कोने से इसे अलग करेंगे। अब एक प्लेट ले लेंगे, उसमें इस तरह से इसे पलट देंगे। पलट दिया है मैंने इसे, अब इसे धीरे से अलग कर देंगे। तो यहाँ पर बनकर रेडी हो चुका है हमारा कैरेमल bread pudding. ये बहुत ही क्रीमी बना है, बहुत टेस्टी लग रहा है। तो आप भी इसे ज़रूर ट्राई कीजिए। इसको ना Oven की ज़रूरत है, ना बेक किया है हमने, सिर्फ स्टीम में इसे पकाया है। तो आप भी ट्राई कीजिए और कमेंट करके बताइए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अल्लाह हाफिज़।